नमस्कार दोस्तों, मेरा नमें बीजय ऐत्मार आप देख रहे हैं कॉमिक्स पीट dominance चैनल को तो चलिे दोस्तों, डैमन कॉमिक्स में चाचा चोद्री की संदार कॉमिक्स को सुरू करते हैं जिसका नाम है चाचा चोद्री साबू का वतन आप देख सकते हैं इसका कवत प्रिस्ट? ओके? तो चलिए इसकी पहली और संदार स्टोरी को सुरू करते हैं जिसका नाम है साबू का वतन चाचा जी आज मैं आपको अपने वतन ले चलूँगा कहां? जिवपीटर ग्रापर? जी हां वहां आप देखेंगे कि वो दुनिया यहां से कितनी भिन है अच्छा अगर ऐसी बात है तो मैं अपना रोकेट जिवपीटर की उडान के लिए तैयार करता हूँ चता चौधरी और साबू रोकेट में बैठ कर जिवपीटर रवाना होते हैं चाचा जी अब रोकेट को दाएं तरख मोड़ो लो भाई मोड़ दिया रोकेट जिवपीटर ग्रापर उदरता है चाचा जी मेरे पीछे पीछे चले आओ सचमोच यहां के दुनिया बड़ी अजीब है प्रिजवी पर ऐसी गोल्ड इमारते कभी नहीं देखी चाचा जी मेरे पीछे पीछे चर्याओ अरे चाचा जी कहां गायब हो गय अरे चाचा जी को तो कवा ले उड़ा वो उने चूहा समझ रहा है साबू एक पथर उठाता है तार पथर जो ही कवे को लगा उसने चाचा चोधरी को छोड़ दिया सुक्र है इस ग्रह पर रेथ ही रेथ है नहें तो मेरी हटिया तूट कर काच की तरह बिखर गई होती धड़ाम चाचा जी अब आप मेरे साथ साथ चलो आपको कुछ नहीं होगा साबू का परिवाद साबू बेटा तुम आगे हा मा मेरे साथ मेरे दोस्त चाचा चौधरी भी आए हैं अच्छा ये तुम्हारे मित्र हैं हम इनका स्वागत करते हैं बच्चो चाचा चौधरी को फूलो के हार पहनाओ स्वागत है स्वागत है मारे गए फूलों के इतने बड़े हार अबे ओ साबू के बच्चे मेरा दम घूटा जा रहा है ये सारे हार उठा नहीं तुम्हें मर जाओंगा लो चाचा जी बापरे जान बची लाखों पाए अब ठीक है इन हारों के बोच से तुम्हें दबकर पापड बन गया था नलाए को तुम्हें पता नहीं इतने बड़े बड़े हारों का बोच चाचा चोधरी कैसे सा सकते हैं इन्हें एक गुलाब दो लीजिये जियोपीटर गुलाब का सबसे सुन्दर गुलाब का फुल हाजीर है बापरे ये गुलाब है या हनमान की गद्दा मुझसे उठी नहीं रही साबू उनकी मुस्किल को समझ जाता है इसे इधर लाइए चाचा जी दरसल यहां की सबी चीजें प्रिद्वी की सबी चीजों से अकार में बड़ी होती है इसलिए आपको परिशानी हो रही है तबी मा लाल बुझककर आ रहा है हमने उसे सो बोरी अनाज नहीं पहुचाया इसलिए वो नराज है हाई राम अब क्या होगा वो हम सब को मार देगा लाल बुझककर मैंने तुम लोगों को जिन्दा इसलिए छोड़ा था कि हर मेंने मुझे सो बोरी अनाज पहुचाते रहोगे पर अब मैं तुम सब को खक्म कर दूँगा अरे तुम लोग इतने हटे कटे होकर एक छोटे से मच्छट जिससे आदमी से तटते हो चाचा जी आपको नहीं पता इसके पास एक बिचितर जादू है जिससे हमें डर लगता है इसी जादू को दूर रखने के लिए हम इसे हर मेंने सो बोरी अनाज देते हैं हमें माफ कर दो इस बार फसल अच्छे नहीं हुई इसलिए अनाज पहुचा नहीं सके नहीं मैं तुमें इस गुस्ताकी का मज़ा अभी जखाता हूँ लाल मुझकर अपना जादू छोड़ता है बढ़ाम रहम करो रहम हम खुद भूखे रह जाएंगे पर तुमको सो बोरी अनाज अभी देते हैं लाल मुझकर का जादू और कुछ नहीं मामली पटाके हैं जीपीटर के लोगों ने सैथ पटाके की अवाज कभी नहीं सुनी इसलिए धमाके से ड़ जाते हैं दिवाली की बची हुई कुछ अतिस्वाची मेरे पास रखी है उसे ही काम में लाना चाहिए चाचा चोधरी दोड़कर अपने उपगरह की तरफ जाते हैं और एक रोकेट ले आते हैं लो भाई बुझक कर एक जादू मेरा भी देखो सर बड़े बेग से रोकेट उपर जाता है और है मैं मरा बापरे भागो इसके पास तो मुझसे भी बड़ा जादू है अब ये मच्छर आपको कभी नहीं सताएगा तो चलिए इसकी अगले स्टोरी सुरू करते हैं जिसका नाम है कारा बाल्टी बहने ओ तुमने मुझे धक्का देकर गिराया बहन मैंने तुम्हें चुआ भी नहीं बकरी हकनी को क्या गिराये की जोट मैंने देखा तुमने उसे जमीन पर गिराया धड़ाक वो बहो सुकर गिर पड़ती है जब होस आता है ओ मेरे सोने के जुमके कहा गए मंदाकनी कैसे आना हुआ चाचा जी सेंट्रल पार्क में दो औरोतों ने मेरे सीर पर डंडा मारा और मेरे जुमके उतार कर ले गई तो कारा बाल्डी बहने जेल से छूटा ही है जुम करने का ऐसा तरीका उन्हीं का है मुझे जुमके वापस तुम्हारे जुमके वापस आने चाहिए ये काम ककड़ी कर सकती है ककड़ी आओ क्या ये दुबली औरत उन काराबाल्डी बहनों से मेरे जेवर वापस लाएगी चाचा जी कहीं आप मजाग तो नहीं कर रहे है आम खाओ पेड़ गिनो ककड़ी तुम्हें सेंटर पार्क जाना है बहन एक कमजोड औरत आ रही है उसने केमती नेकलिस पहना है दंडा समालो आउं चिपकिली तुमने मुझे गिराया एक चिपकिली हतिनी को क्या गिराएगी जुबाल लडाती है तुम्हें सजा मिलेगी खटाक छोटी औरत को जान से मार डालो मारो धड़ाक खटाक मानदाक्मे के जेवर कहा है हम देती है रहम ककड़ी ब्लैक बेल्ट जोडो चैंपियन है तो चलिए इसके अगले स्टोरी शुरू करते हैं जिसका नाम है ट्रक विकाउ है ओ बड़ी गर्मी है मूँ सूख रहा है चाचा जी पासी एक नदी बह रही है ट्रक रोको प्यास बुझा लें आईए पानी ना होता तो इंसान के लिए जिंदा रहना नामुम्किन था साबू पेट भर कर पानी पी लो ट्रक विकाउ है कीमत दो हजार रुपे ट्रक दो हजार रुपे इतना सस्ता मजबूरी है बेटी के साधी करनी है खर्ची के लिए पैसे तो चाहिए ही ना गिल लो दो हजार रुपे ट्रक तुम्हारा हो गया जनकू खिसक लो तुमारी साधी नहीं हुई तो बेकी कहां से होगी इंजिन जल्दी स्टार्ट हो गया सौधा मुनाफे का है क्यों भाई क्या तकलीफ है रास्ता छोड़ो छचुन्दर किसी दूसरे की संपती हड़पने का मजा तुम्हें चखाता हूँ धड़ाक आज अच्छी कमाई हो गई धड़ाम मेरे रुपे हाई मेरी कमार तो चलिए इसकी अगले स्टोरी को सुरू करते हैं जिसका नाम है पती का चुनाओ टैकसा रिया की रानी सारीना ये मेरे पती नमबर वन बिरोम था बिसु का सबसे ज़्यदा खुबसूरत पूरूस वो पती नमबर टू गौराज एक बेग्यानिक था इस तरह मैंने एक के बाद एक एक सो पैंतिस पूरूसों से विभा कियें सब विसु के परतिवसाली बिक्ती थे कोई सर्जन कोई अर्थ सास्त्री कोई एक्टर कोई लेखक तो कोई गायक आप मुझे खोज है विसु के सबसे सक्तिसाली मानों की महरानी सारीना वो मर्द है साबू सिपाईों जाओ साबू को लेकर आओ जो हुक महरानी चाचा जी सिपाईों का कोई ट्रक यहां आ रहा है तुम भागय साली हो महरानी सारीना ने तुम्हे अपना च्छतिस्वा पती चुना है एक महिना तुम्हारी महरानी इसे पती रखेगी और फिर मरवा देगी विवाग करने का मेरा इरादा नही ना काम्याव लोटना हमने सीखा नही तुम्हें जमर्दस्ति ले जाना होगा चलो सादी के मंड़प पर महरानी तुम्हारा इंतिजार कर रही है मेड को दूर हटो हमें मारने का अदेश प्राप्त है ये पावर फुल बं तुम दोनों के चीतर उड़ा देगा कडम भागो कुछ देर बार चाचा जी बहार आईए इस बार महरानी खुदाई है उसे भगा दो यही तो मुसीवत है मैं औरोतों पर हाथ नहीं उठाता साबू मेरी भी यही मजबूरी है जाओ तुम अजाद हो इी चुहा बचाओ वो कार में भाग गई तो चलिए इसकी अगली स्टोरी शुरू करते हैं जिसका नाम है पतन साबू क्या यह रसी तुमने भैंसे पांदने के लिए पकड़ी है नहीं रिगू यह पतन की डोर है डोर इतनी मोटी साबू के लिए बहुत बढ़ी पतन चाहिए उसे साबनी के लिए दोरी रस्ची जितनी मजबूत तो होनी चाहिए ना पतन कहा है उसे बनाने के लिए मैंने खा की पतन साज को ओर्डर दिया था जा कर उससे लाता हूँ कहें दूर धोपन लो ये द्रक्स का डिपा अमिर्का में ये एक कोलोर से कम की ना भी केगी जिनंग अगर धंदा ऐसे चलता रहा तो हम थोड़े ही समय में कोलोर पती हो जाएंगे रुको बापरे हवल्दार धंडा दें धोपन कार तेज चलाओ अगर पकड़े गएं तो बड़े घर की हवा खानी पड़ेगी साबू के लिए बड़ी पतंग बनाने में पतंग साज खाकी को धेर सारा कागज इखटा करने में देर लगी होगी सर्दाट ओ वो इतने उतावले पन से कार चला रहे हैं चाचा चोदरी वो इसमगलर है तब तो उन्हें पकरना चाहिए हवल्दार डंडा दें आगे रेलवे फाटक बंद है हम उन्हें धर्द वोचेंगे रुको बस एक बार हम अपने हवाई जहाज में बैठ जाएं फिर हम इनके हाथ नहीं आते धराक जिनांग आओ जहाज में बैठो और इस देश से बाहर उड़ चलो साबू उस जहाज को रोको अभी लो चाचा जी रसी चलो ओ ये क्या अच्छा साबू मैं जाकर तुमारी पतंग ले आऊँ कोई जरुवत नहीं ये जहाज एक पतंग से कम नहीं तो चलिए इसकी अगले स्टोरी सुरू करते हैं जिसका नाम है पानी पर चलने वाला आदमी एस्टेडियम दर्सकों से खचाखच भरा है उन्हें इंतिजार है रुस्तम का जो पानी पर चलने वाला संसार का पहला आदमी है और रुस्तम क्या आते ही लोगों में खुसी की लहर दोड़ जाती है रुस्तम जादुगर है रुस्तम फरिस्ता है रुस्तम जिन्दाबाद भाईयो अब मैं आपको वो पानी पर चलने वाला करिश्मा दिखाऊंगा जिसके लिए आपने पैसे खर्च किये हैं वाह कमाल है पानी पर आज तक कोई ऐसे नहीं चला चाचा जी आज मैंने एक अश्चरे जनक खेल देखा पानी पर चलता हुआ इंसान तिंगो मांस्टर लग रहा है तुमारा दिमाग फिर गया है हो सकता है पर मेरे साथ जिन हजारों लोगों ने रुस्तम को पानी पर चलते देखा उनका दिमाग तो नहीं फिरा था अच्छी बात है कल का सू हम भी देखने जाएंगे वो रुस्तम जरूर लोगों को बेवकूप बना कर पैसा एठ रहा है चाचा चोधरी का दिमाग कंप्यूटर से भी तेज चलता है दूसरे दिन चाचा चोधरी सवेरे ही सवेरे उस पोल पर जा पहुंचा लोग पानी के अंदर देखते हैं नीचे नहीं पानी के नीचे जरूर कुछ छुपा हुआ है चाचा चोधरी पानी के अंदर गोता लगाता है अच्छा तो ये राज है हवा से भरे रबबर के ब्लोग रुस्तम इन पर पैर रखता हुआ निकल जाता है चाचा चोधरी सुई से सारे रबबर के ब्लोगों में छेद कर देता है सबेरे से भरी हुई हवा निकल जाती है अब उपर पानी की सतर पर जाना चाहिए और साम के खेल का इंतिजाल करना चाहिए साम को भाईयो अब आप एक ऐसा खेल देखने जा रहे हैं जैसा आपने पहले कभी नहीं देखा सच मुच ऐसा खेल पहले कभी नहीं देखा अब वो किसी को कभी बेवकुफ नहीं बनाएगा तो चलिए इसके अगले स्टरी सुरू करते हैं जिसका नाम है डॉन साब का पटाखा चाचा जी अब ये कार बहुत पुरानी हो गई है किसी कभाडी को दे दीजिए कम से कम मुंफली खाने के पैसे तो आही जाएंगे साबू ओल्ड इस गोल्ड ये पुरानी खटारा जितनी वफदार है उतनी नई सेवर लेट भी नहीं हो सकती इसने बड़े एडवेंचर दिखाए हैं कई कार पट्योगिताएं जीती हैं जब आप अपनी कार चंपी को निकालते हैं तो जरूर कोई स्पेसल मौका होता है हाँ आज करनल फटफट ने मुझे फाइप स्टार होटल में चाय का निमंतरन दिया है आएं तो यहां चाय पीएंगे मैं अकेला यहां क्या करूंगा जब तक तुम होटल के स्विमिंग पूल पर नहा लो अच्छा अच्छा ख्याल है स्विमिंग पूल पर तराकिक यह अर्सा हो गया है करनल भटपट बेहतर होका अगर हम अंदर रेस तरा में जाकर चाय पीएं क्यों यहां खुली हवा में स्विमिंग पूल के किनारे चाय पीने में जो मचा है वो कमरे के अंदर कहां मेरा मतलब है हम स्विमिंग पूल से दूर हट कर बैठें क्यों क्या जौर भाटा आने का डर है जब करनल अपनी जीद नहीं छोड़ता तो फिर मैं भी कप्पे उतार कर अपने धंग से बैठता हूँ अरे चोधरी तुमने हमारे साथ बैठ कर चाय पीनी है कुस्ती नहीं लड़नी लो दरजलिंग की ताजा चाय पीओ और चुस्त हो जाओ वो करनल तुमारी चाय तुमारी रौब की तरह कड़क है तबी छपाक करनल इसलिए मैं कह रहा था कि हमें दूर हट कर चाय पीनी चाहिए चलो साबू करनल साब को जोस और चाय दोनों ठंडे हो गए ना चाते हुए भी नहाना हो गया अब घर चलने की तैयारी करनी चाहिए चाचा जी करनल साब नहीं लोटे जब तक उनके कप्रे नहीं सूप जाते वे वहीं रहेंगे ये कैसा पंखा है चलो अंदर चल कर देखा चाय मिस्टर डॉन साब आप ही हो वो अजीवो गरीब पंखा तुमारे पीठी है इसमें अजबुत क्या है ये तो आम पंखो की तरह ही एक है इसका मोटर सुपर पाउर क्या है अभी हम इस पंखा को चलाने के लिए बटन दवाता है तुम अपना टोपी संभालो बापरे इतनी तेज हवा फेकने वाला पंखा सचमुच मैंने पहले कभी नहीं देखा अभी हमने इसे सुलो स्पीड पर चलाया है अब हम पंखे को फास्ट स्पीड पर चलाने वाला बटन दवाता है ओ बचाओ अब तुम को पता चला कि दौन के पंखे में अगबुत क्या है अब हम इसकी स्पीड को सुपर फास्ट करता है कडाक धडां अरे भाई अगर मरना ही है तो मेरी चंपी के नीचे आकर क्यों मरता है अगर मैं ब्रेक ना लगाता तो तुम यम लोग पहुँचे होते चाचा जी डौन के पास एक पंखा है जो आदमी को हवा में सुखे पत्ते की तरण उडा देता है ये उसी की कर्दूद थी साबू चलो हम भी देखिये वो अजीवो गरीब पंखा साबू तुम यही रहो मैं अंदर होकर आता हूँ ये पंखा तो एक मक्खी नहीं उडा सकती फिर आदमी कैसे उडाएगा अभी पता चल जाएगा हम पंखे को चलाने के लिए बिजली का बटन दबाता है चाचा चोधरी अपना पंगरी समा लो हैं हमने स्लो फास्ट सुपर फास्ट एक एक करके सारे बटन दबा दिये मगर डॉन आज गर्मी अधिक है कास पंखा हमें कुछ ठंडी हवा दे सकता चोधरी हटो हम देखता है कि पंखे में कहां खराबी है कोई खराबी नहीं डॉन बाहर साबू ने मीटर बॉक्स से बिजली की सप्लाई काड़ दी है मुझे तुमारी बात का यकीन नहीं पंखे में कहीं कोई खराबी आ गई है मुझे देखने दो साबू चाचा चोधरी के आवाज आई बिजली फिर से चालो करने की तरफ यही सारा है बचाओ डॉन बताओ पंखे के स्पीड को फास्ट करूँ या सुपर फास्ट रहम मुझे माफ कर दो अब मैं किसी की खिलने नहीं उडाऊंगा तो चलिए इसकी अगले स्टोरी सुरू करते हैं जिसका नाम है चाचा चोधरी और बिग हैड कागों दास क्या बात है दुखी नजर आ रहे हूँ चाचा जी क्या बताऊं मैंने यही सादी की सस्राल वादों के कारण मेरे खर्च बढ़ गए क्या सस्राल वाले तुमारे यहां आजमे हैं नहीं ऐसी बात नहीं है मेरे सस्राल वाले अपने ही घर में रहते हैं तो फिर उनकी वज़े से तुमारा खर्च कैसे बढ़ा मैं उस पब्लिक टेलिफोन से अकसर उनको टेलिफोन करता हूँ अब जाते ही हैं कि हर बार फोन करने पर पचास पैसे लगते हैं चाचा जी क्या कोई ऐसा तरीका नहीं कि ससुराल में फोन करने का मेरा खर्चा बच जाए एक तरीका है? तो जल्दी से बताईए मैं आपका इहसान मानूँगा तुम सुसरान में तब फोन किया करो जब वहाँ घर पर कोई ना हो भाई गोपी तुमने पढ़ाई लिखाई खत्म कर ली अब जाओ और कुछ कमाई करो मैं जाता हूँ भाई सहाँ जनाब आपकी तंदुरुस्ती बाड़ी अच्छी है हमारा सेहत अच्छा है क्योंकि हम अमिरकन है हमारा कंट्री में सब लंबा चोड़ा होता है तुम अमिरकन हो तब तो तुम जरूर अमिर होगे सुना है वहाँ के लोगों के पास बड़ा पैसा होता है हम अमिरकन पैसा अकल से कमाता है क्या तुम भी पैसा कमाना चाता है यस अमिरकन बाबू मैं भी कुछ कमाई करना चाता हूँ तो हम तुम से एक पजल हमारा मतलब एक पहली पोचता है अगर तुम उसका जवाब ठीक देगा तो हम तुम को 1,000 रुपया देगा अगर तुम जवाब नहीं देगा तो तुम हमको दस उर्पया देगा दस के बदले में हजार सौधा बुरा नहीं अमिर्कन बाबू पहली बोलो वो कौन सा बस है जो एंटलाटिक समुद्र को पार करके गया बस समुद्र में ये लो दस उर्पय अकल के टोटे उर गएं और हैं तुमारी कंट्री में जो हमारे सवाल का जवाब दे सके चाचा चौधरी हमको उसके पास ले चलो चाचा जी ये अमिर्कन बाबू एक पहली पूसता है जवाब दोगे तो एक हजार रुपय मिरेंगे वो कौन सा बस था जिसने एंटलाटिक समुंदर पार किया था कॉलम्बस ये लो एक हजार रुपय सचमुच कॉलम्बस के सिवा दूसरा बस ने समुंदर को पार नहीं किया कॉलम्बस ने समुंदर के रास्ते से अमिर्का का खोच किया था ये आदमी बड़ा होसी यार दिमाग वाला लगता है पर हम इसको हरा कर रहेगा बीग है चथा चोधरी हमको मात दे कर हजार रुपए ले गया हम तुम्हारे रुपए वापस ला सकते हैं पर उसमें से आधे हम रखेंगे मंजूर है तो जाओ चैन से बाइठ हो जहाँ अकल फेल हो जाती है वहाँ ताकत कामाती है हम तुम्हारे एक हजार वापस लेकर आते हैं अरे भाई चाचा चोधरी किधर रहता है इधर बेग है जा रहा है आर चाचा चोधरी की खेर नहीं ये अपने सीर के टकर मार कर चाचा चोधरी के अस्तिपंजडों का पाउडर बना देगा चाचा चोधरी नीचे आओ हम तुम्हारे साथ जुडों का मुकाबला करने आए हैं जो हारे का वो जीतने वाले को एक हजार उपय देगा दोस्त अभी मुझे फुर्सत नहीं है ये बाल्टी नीचे ले जाकर मुझे इसमें कुएं से पानी लेने जाना है तुम कायर हो मुकाबला करने से कत्रा रहे हो अगर ऐसी बात है तो समालो मेरी बाल्टी मैं जुडों का मुकाबला करने नीचे आ रहा हूँ धप लो बीग है मैं नीचे आ गया ओ, बाल्टी मेरे सिर में फस गई है, जब तक ये नहीं निकलती, मुकाबला अस्थगित रहेगा कोई बात नहीं, मैं इंतिजार करता हूँ, कोई जल्दी नहीं ओ, बाल्टी सिर से अलग नहीं हो रही ओ, मैं ठक कर हार गया, मुझ पर रहम करो, और किसी तरह मेरा सिर इस बाल्टी से निकालो जरा नीचे जुको, मैंने तेल की दो-चार बुंदे टबका दी है इससे बाल्टी चिकनी हो चाएगी, और तुम्हारा सिर फिसल कर बाहर आ जाएगा शुक्र है, बाल्टी के अंदर मेरा दम घोड़ गया था बिग हैट, याद रखो, लडाई ताकत से नहीं, अकल से जीती जाती है एक हजार का और नुक्सान हो गया तो चलिए, इसकी अगले स्टोरी सुरू करते हैं, जिसका नाम है भूट टेक्स जपानी राम अपने घर में सो रहा था जपानी राम, जागो, तुमने अभी तक भूट टेक्स नहीं चुकाया मैं वही वसूल करने आया हूँ, निकालो दस या रुपे भूट टेक्स, मैंने तो ऐसा कोई नाम नहीं सुना जिस तरह इंकम टेक्स, सेल टेक्स और हाउस टेक्स होता है उसी तरह भूट टेक्स भी होता है जो उसे नहीं चुकाता उसे मारना पड़ता है मुझे बक्स दीजिए, मेरे पास इसमें 5,000 है कोई बात नहीं, बाकी के 5,000 मैं कल लेने आउंका बैंक से निकलवा कर रखना सुबह हुई सेर्जी चाय बनावली कल रात अजीब घटना हुई एक भूत अपना टेक्स वसुल करने आया और पांच छेयर रुपे ले गिया सेर्जी बाहर किसी से ना कहिए वरना आपको पागल समझ कर लोग पत्थर मालने दोड़ेंगे कोई मुझ पर विश्वास करने को राजी नहीं चाचा चोधरी के बास जाता हूँ वो अकलमन दात्मी है सायद कोई हल बताए चाचा जी रात को मेरे घर भूत आया और उसने बताया कि मुझ पर उसका दर से यार भूत टेक्स बाकी है पांच यार मैंने उसे उसी वक्त अदा कर दिया बाकी वो आज रात लेने आएगा ऐसा टेक्स तो मैंने भी आज तक नहीं सुना मैं कोशिस करके तुम्हें टेक्स फ्री करा सकता हूँ आओ मेरे साथ रात जपानी राम मुझ ढखकर सोने से काम नहीं चलेगा मैं अपने बकाया टेक्स के पांच यार लेने आया हूँ भूत जी मैं जपानी राम का दोस्त हूँ मेरा मित्र आज रात उपरे मंजिल के कमरे में सोया है कमरे के खिड की खुली है पांच यार रुपे उसने तकीए के नीचे रखे हैं जाए और ले लिजिए वहां तक पहुंचने के लिए मैं सीडी ले आया हूँ मदद के लिए धन्यवाद जब मैं भूत टेक्स के पांच यार रुपे वसूल करके आऊंगा तब तुमें उसमें से एक दसी दूँगा ओ सीडी तूट गई कडाक बचाओ अरे ये तो मेरा नोकर बनौली है हाँ मैंने तूटे हुए डंडे की सीडी इसे दी थी इसी के साथ ये कॉमिक्स यहीं खत्म होती है तो मिलेंगे आपसे एक और ने कॉमिक्स में तब तक के लिए बाए अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना और जहां इस वीडियो के ज़रूर तो वहां इसको स्तेयर ज़रूर कर देना थैंक्स पर वाचिंग में वीडियोज